जो अंदोलन आप लोगों का दो सालों तक चला और ये कहा गया कि जो हमारी मांग है जो उसकी बात करेगा उसी के साथ हम जाएंगे लेकिन जो मुख्य दो दल हैं आपकी मुद्दों को तो उन्होंने पुई प्रात्मिक्ता दिया ही नहीं है और आप लोग भी सबशांत अभी 13 अप्रेल का पहली बार भोटिंग होगा 13 मै को पहला मतलब चौथे जो तिसरा चरण का वहां से बोटिंग के शुरुआत हो रही है जो कानिडेट मीले हुए हैं पार्टियों ने उतारा है आप लोग इतना बड़ा कुर्मी समाज का भी अंदोरन किया क्या किसी पार अपने अपने ढंग से कंडिडेट खड़ा किया है लोग लेकिन आबादी के अनुसार तो हिस्सेदारी नहीं मिला कुर्मी समाज को बीजेपी ने एक दिया हजारी बाग में इंडिया गट बंदन ने दिया हाँ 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 सब एक एक ही दिया है आपनों का ज्यादा मांग देना चाहिए मेरा देखे है हर समय जब चाहे राउल गांधी हो चाहे भाजपा के बड़े नेता हो मोदी जी भी सब लोग कहते हैं कि आबादी के अनुसार उसको भागिदारी देना चाहिए लेकिन यह practically हो नहीं रहा यह क्यों नहीं हो रहा है पता नहीं है और लोग अप बाल बच्चा को लेकि अब तो अपना विरासत को ही राजनीत में थुपने का काम हो रहा है। समाज का कोई क्लिव है नहीं नहीं वो सब तो कुछ नहीं है चाहे हार जाये कुछ हो हो जाये। मेरा सवाल एक और था है कि जो अंदोलन आप लोगों का दो सालों तक चला और यह कहा गया कि जो हमारी मांग है जो उसकी बात करेगा उसी के साथ हम जाएंगे लेकिन जो मुख्य दो दल हैं आपकी मुद्दों को तो उन्होंने प्रात्मिक्ता दिया ही नहीं है और आप ठीक है एक मैंने चिठी लिखा था मोदी जी को 26 फबरारी को और उस चिठी के अवज में उन्होंने मलपीय मोने पस्चिम बंगाल सरकार जार्खन सरकार और उडिशा सरकार को मेरे चिठी के अलोग में उन्होंने जवाब मगा है कि कुर्मी लोगों को एस्टी बनाने के ममले में आपकी क्या राई है लेकिन अभी तक तो लोग ने कोई अब तो चुनाव अचार सहिता है इसलिए इतनी जल्दी तो लोग की जाएगी नहीं लेकिन चुनाव के बाद फिर ये बात को उठाया जाएगा जुनाह में जो बात हो रहे थी का भई जो हमारी बात नहीं करेगा हम उसके विरोध में रहेंगे तो क्यों वादी जी ने जब इसको कॉगनिजन्स लिया है संग्यान लिया है इस मम्ले को की कुर्मी को जंजाती सुची में सामिल किया जा या नहीं इसके लिए तिनों राजसरकार को उन्होंने नोटिस किया नोटिस या नमनलब पत्र दिया नहीं मोदी जी ने जो पेमयों के तो ऊस चिठ्थी को आज यह तो चुनाओं में आज हम देख रहें कि यह भाजपा निता लोग जार्खन के जो भाजपा निता लोग है चाहे बंगाल के जो निता लोग है चाहे औरिशा के जो भाजपाई लोग है इस बात को यह लोग क्यों चुनाओं में जनता के सामने नहीं रख रहा है यह मुझे एक तज्जूब लग रहा है परधान मंत्री का पत्र है अब परधान मंत्री ने मंगा है तो आप उस चीज को दबा क्यों रहे हैं उसको तो परकट करना चाहिए ना कि हमारी भाजपा ने इस बात को लेकर के आज हमारी राई की कुडमी लोगों को अनुसुची जन जाती सुची में सामिल करने का एक परियास है मुदी जी का परियास है तो यह तो बोलना चाहिए नहीं लोग को लेकिन नहीं आज भी लोग चुपचाप है आज तेरा तारीक अगला तेरा तारीक को फिर है बीस को है फिर प दोनों जगह चुनाव भोटिंग है तो क्या अभी भी मुंदा जी से नाराजगी है या मोदी जी के आने के बाद आप लोगों की नाराजगी खतम गुई है ना इस पर मुझे कुछ नहीं बोलना है कुछ भी नहीं बोलना है अच्छा चुना यहां पर जमस्यतपूर लोग लोग पर अभी तो मेरा इस चुनाव में कोई इंट्रेस्ट नहीं है सिधा सिधी बात है सब पार्टी में वहीं बात है ना सब एक दुसरे को आरोफ परत्यारोफ और आजकल मैं थोड़ा सा ज्यादा अध्यात्मिक हो गया हूं और चुनावी बाते हैं और किसी का ने किसी बात करने में मुझे क्या करते हैं संकुछ होता है और लगता एक इस वर मुझे मना कर रहा है तो इसलिए मैं किसी का पच्छा और विपच्छ में कहीं कुछ नहीं बोल रहा हूं जारखंड में क्या रहेगा अब जारखंड में जो हो यहां की जनता जिसको जो समझ में आएगा अपना करेगा अब इसमें मेरी राई देना तो मैं आउस्यक नहीं समझ रहा हूँ तो आप बाचे देख रहे थे जिस तरीके से इन्होंने अपनी राय रखी तमाम मुद्धों पर वो कुल्मी समाज का मुद्धा हो कि सुनाव में उनका क्या भूमिकारा जो कह रहा था कि भई जो लोक सबाच शुनाव आएगा तो हमारी जो बात जो हमारी मांग है खासकर जो सामील करने को है तो उसकी उकालत नहीं करेगा त色णी जोगों का समर्थर नहीं करेंगे या जैराम महत्तों को लेकर क्या उनका भूष्षय है जो इन्होंến लिखा है जो इन्होंने कहा है उस पर आपकी क्या राहे आप अपनी राय दे सकते है अपने श्व्योगी सी अच र बारकान